हेलो भाइयों, स्वागत है आपका न्यू वीडियो में। जैसे कि एडमिट कार्ड जारी हो चुका है, इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट लगेगा और सबसे इम्पोर्टेंट वीडियो ये होने वाला है। मैं आपको बताऊंगा एंट्री से लेकर एग्जिट तक पूरी जानकारी सीरियल वाइज कि आप एंटर करिएगा तो क्या होगा, उसके बाद क्या होगा, उसके बाद क्या होगा, फुल जानकारी दूंगा। आपके सारे सवालों का जवाब इस एक वीडियो से मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले हम एडमिट कार्ड का इंस्ट्रक्शन पढ़ेंगे, उसके बाद मैं एडमिट कार्ड पे ही डॉक्यूमेंट के बारे में भी लिखा हुआ है, उसके बाद मैं एंट्री से लेकर एग्जिट तक पूरी जानकारी बताऊंगा। ठीक है, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये है एडमिट कार्ड, इस पे जो भी इंस्ट्रक्शन लिखा है मैं आसान भाषा में आपको बता रहा हूँ। ठीक है, जैसे देखिए ये जो है एक नंबर में लिखा हुआ है कि ये एक आपका फिजिकल के लिए अस्थाई मापदंड के लिए ये एडमिट कार्ड है। ठीक है, दूसरा में ये साफ साफ इसमें लिखा हुआ है कि अगर आप हाइट और चेस्ट में, अगर आप हाइट और चेस्ट में छूट लेना चाहते हैं तो उसके लिए जो दस्तावेज है वो आपको लेके जाना है, उसका एक फ़ोटोकॉपी भी लेके जाना है। मतलब सिंपल में समझिए, एसटी का सर्टिफिकेट सेंट्रल वाला लेके जाना है, क्योंकि एसटी को ही शारीरिक क्षमता में चेस्ट और हाइट में छूट मिलता है। ठीक है, तीन नंबर को हम अगर देखें तो इस पर साफ-साफ लिखा है कि ये आपका एडमिट कार्ड है जो कि लाना ज़रूरी है और आपका जो केंद्र दिया गया है उसी केंद्र पर लाना है, उसी डेट को लाना है और बदलाव में विचार नहीं किया जाएगा। यह तीन नंबर में लिखा हुआ है। ठीक है, चार नंबर में लिखा है कि कोई फोटो युक्त पहचान पत्र लाना है, जैसे कि ड्राइवरी लाइसेंस हो, आधार कार्ड हो, मतदाता कार्ड हो, स्कूल कार्ड का हो, कोई कॉलेज का मार्कशीट हो जिस पे जन्म डेट और फोटो हो आपका, और पैन कार्ड हो, कोई भी आप लेके जा सकते हैं। ठीक है, पाँच नंबर में लिखा है कि ये जो दिया है कि पीईटी पीएसटी में शामिल होने वाले अभ्यर्थी को सलाह, जैसे देखिए सिंपल समझिए कितना रनिंग होगा, क्या होगा, एसएससी के वेबसाइट पर जो नोटिस है वो आप देख लीजिए, पाँच नंबर में बोला गया है। ठीक है, छः नंबर में बोला गया है कि आप जो भी कीमती सामान, लैपटॉप, मोबाइल फ़ोन, घड़ी जो भी लाएंगे उसकी जिम्मेदारी आपकी होगी, केंद्र कोई जिम्मेदार नहीं लेगा और ना ही रखने का कोई सुविधा देगा, अपने दम पे ले जाइएगा। ठीक है, सात नंबर में कहा है कि आपका बायां हाथ के अंगूठे का छाप लिया जाएगा, मतलब उसको वेरीफाई किया जाएगा, आप उसको अच्छा से रखें, साफ सुथरा रखें। ठीक है, आठ नंबर में कहा गया है कि आप जब आइएगा तो अपने खर्चे पे आइएगा, रुकने का व्यवस्था करके आइएगा, कोई पैसा सीआरपीएफ आपको नहीं देगा। ठीक है, नौ नंबर में क्या कहा गया है कि अपना जूता, स्पोर्ट्स जो भी सामान हो, हाथ गोड़ पैर लगाने वाला जो पट्टी वट्टी वगैरह होती है वो आपको खुद से लेके आना है, ये कोई वहाँ आपको नहीं मिलेगा। ठीक है, दस नंबर में कहा है आपको चार नवीनतम पासपोर्ट साइज फ़ोटो लेके जाना है। ठीक है, ग्यारह नंबर में कहा गया है कि जो ही भी महिला अगर फॉर्म भरे थे, अगर प्रेग्नेंट है, उनको छः सप्ताह के बाद जब गर्भावस्था खत्म हो जाएगी, इसके छः सप्ताह बाद उनका ये कराया जाएगा पीटी पीएसटी, ठीक है। बारह नंबर में दिया है भूतपूर्व जो सैनिक है उनका सिर्फ चेस्ट और वजन और हाइट होगा, बाकी उनको कोई ये रनिंग नहीं करना है, ठीक है। तेरह नंबर में दिया है कि अपना एडमिट कार्ड का छाया प्रति टू कॉपी अपने पास रखें जब तक कि आपका फिजिकल कंप्लीट नहीं हो जाता है, ठीक है। चौदह नंबर में दिया है कि आपका कोई भी दुर्घटना होती है उसकी जिम्मेदारी आप खुद के होंगे, ठीक है। अपना फिटनेस सुनिश्चित करके ही आप रनिंग करिए, ठीक है। पंद्रह नंबर में दिया गया है कि आप कोई भी दवा का सेवन नहीं करिए जिससे आपको दिक्कत हो, ठीक है। मैंने ये बता दिया। अब मैं एंट्री से लेकर एग्जिट तक लाइन बाय लाइन आपको खूब सुंदर से बता देता हूँ एक बार, ठीक है। डॉक्यूमेंट का एक बार मैं आपको ब्रीफ दे देता हूँ। डॉक्यूमेंट क्या क्या है। सिंपल सा आपका एक एडमिट कार्ड, आपका एक फ़ोटो पहचान पत्र जैसे आधार कार्ड, पैन कार्ड, कुछ भी एक हो चलेगा। एसटी जिसको छूट चाहिए एसटी सिर्फ उसके लिए एसटी का सर्टिफिकेट और उसका टू कॉपी, ठीक है। चार नवीनतम पासपोर्ट साइज फ़ोटो, यही चार चीज़ लगेगा और इसके अलावा कुछ नहीं लगेगा। एंट्री से एग्जिट की बात करें, मैं आपको बता रहा हूँ, आप सुनिएगा एकदम कहानी जैसा मैं बताऊंगा। जैसे देखिए, आप गेट पर गए, आप जैसे ही गेट पे जाइएगा आपको दो चीज़ मांगा जाएगा। पहला मांगा जाएगा आपका एडमिट कार्ड और दूसरा मांगा जाएगा आपका कोई पहचान पत्र, ठीक है। आपको डेट ऑफ बर्थ मिलाएगा तो डेट ऑफ बर्थ सही वाला पहचान पत्र लेके जाइएगा, आप वो कर लिए, उसके बाद आपको अंदर ले जाया जाएगा, ठीक है। आपका बैग भी चेक होगा, दवाई ववाई वगैरह चेक होता है कि आप नशीली पदार्थ या दवाई तो नहीं लिए हैं, वो बैग चेक होगा, ठीक है। उसके बाद आप आगे जाइएगा, आपको एक फॉर्म दे दिया जाएगा और फॉर्म आपसे भरवाया जाएगा, ठीक है। दो नंबर में आपको फॉर्म भरवाया गया। उसके बाद आप जाइएगा तो तीन नंबर में आपको क्या किया जाएगा कि आपका बायां हाथ का फिंगरप्रिंट, मतलब उसको कहिए बायोमेट्रिक आपका होगा, ठीक है। आपने बायोमेट्रिक दे दिया। चार नंबर में क्या होगा, सिंपली आपका हाइट होगा, वेट होगा और आपका चेस्ट मापा जाएगा, ठीक है। चार नंबर समझ गए आप, हाइट होगा, वेट होगा और आपका चेस्ट मापा जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको रनिंग के लिए ले जाया जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको रनिंग के लिए ले जाया जाएगा, आप रनिंग कंप्लीट करिएगा, ठीक है। उसके बाद आपको एक फिर से फॉर्म दिया जाएगा, उसको आपको भरना होगा, ठीक है। उसके बाद जो रिजेक्ट होंगे उनको रिजेक्ट स्लिप दिया जाएगा, जो पास होंगे उनको पास स्लिप दिया जाएगा। SSC GD में पास स्लिप दिया जाता है, ठीक है। तो एंट्री से लेकर उसके बाद आपको छोड़ दिया जाएगा। तो एंट्री से लेकर एग्जिट तक मैंने बता दिया, इसी क्रम में आपका प्रोसेस होगा, ठीक है। आशा है आपके सारे सवालों का जवाब मिल चुका होगा। पूरा वीडियो देखे होंगे तो ऑफ कोर्स आपको कोई डाउट नहीं रहा होगा, ठीक है। अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट करिएगा, ठीक है। धन्यवाद।